अब आते हैं भूगोल पर। भूगोल शुरू करें, चलिए लिखना शुरू करेंगे। <clears throat> भूगोल, आइए इसकी परिभाषा की खोज करते हैं। आज पहला दिन है, ओरिएंटेशन है, तो आपके सारे सवाल मैंने ले लिए और मैंने आपसे कहा, मैंने एक वचन दिया, आपसे भी वचन ले रहा हूं, मुझे भी और आपको भी हम एक दूसरे का कैरेक्टर समझ आ जाना चाहिए ना, फिर बेकार में फिर गलत वचन नहीं देंगे। तो, अ, परिभाषा की एक खोज अगर करें तो सभी किताब इससे शुरू होती है जियो और ग्राफी से। ऐसा होती है कि नहीं? ये नोट्स लिखते जाना है बच्चों। सभी ग्राफ, अ, सभी जो हैं एक शाब्दिक अर्थ निकालने की कोशिश करते हैं। क्या करते हैं? एक शाब्दिक अर्थ निकालने की कोशिश करते हैं Geography, ठीक है। तो पहला ये आता है कि ये टर्म किसने दी, ये टर्म Geography ये किसने दी, ये जो शब्द है Geography ये किसने दिया? श्रीमान इराटोस्थनीस। श्रीमान इराटोस्थनीस ने शब्द दिया। और शब्द का अगर आप अर्थ देखें तो भू और वर्णन, सो भूमि का वर्णन, भूमि का वर्णन, ठीक है। क्या है ये? एक यूनानी शब्द है, ग्रीक शब्द है, यूनानी शब्द इराटोस्थेनिस यानी भूमि का वर्णन। अब इसमें भूमि शब्द और वर्णन शब्द, इन दोनों पर मैं बात करना चाहता हूं। पृथ्वी का वर्णन। आर्यन सूर्यवंशी जी, आप जो कर रहे हैं ये करना बंद कर दीजिए। आप आए हैं नोट्स के लिए, मुझे पता है, हो सकता है आप शायद क्लास के लिए ना भी हो, हो सकता है आप कहीं पढ़ते पढ़ाते हो। जो हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं वो करेंगे तो रहेगा, बाकी ये अच्छा रहेगा, क्लास करने में अच्छा लगेगा and all that. Aryan Suryavanshi ji, मैं बताना चाहता हूँ, यहाँ पे बहुत सारे ऐसे भी होंगे जो हिंदी माध्यम के कई शिक्षण में जुड़े हुए हैं।
ठीक है। तो आपके पास वो सारी चीज़ें जो मैं करने वाला हूँ, चाहे मैंने जेएनयू में अपने मास्टर्स में किया, वो सारी चीज़ें मैं एक अनुभव की तरह आपके पास लाना चाह रहा हूँ। लेकिन आप क्या हैं, पूरा नोट्स डालिए पहले, फिर हम पढ़ लेंगे। हम कह रहे हैं कि आपके लिए रोज़ एक नई चीज़ सीखने का मौका मिलेगा, लेकिन ये क्या चाहता है, अपने नोट्स उसके बाद ये छापेगा, चार को पढ़ाएगा। नहीं इंटरेस्टेड आर्यन सूर्यवंशी जी, बिल्कुल इंटरेस्टेड ही नहीं, बिल्कुल इंटरेस्टेड ही नहीं है। हमने कहा आपसे करबद्ध प्रार्थना, नोट्स तो हम तभी से कह रहे हैं कि सर पहले हमें नोट्स देंगे कि नहीं देंगे, नोट्स देंगे कि नहीं देंगे। और मैंने कहा मेरे पास ये रहता है, आ, मुझे बता दिया गया है कि इस तरह के जितने भी होंगे वो बार बार यही डालते रहेंगे, तो अब हमारे पास एक ऑप्शन रहता है। इतनी बात होगी, सोचिए नोट्स की हो चुकी है। इसके बाद आर्यन सूर्यवंशी को लगा कि ये भी तो, और ये ध्यान रखिएगा सभी लोग, मैं सचिन अरोरा आपके सामने हूं, मैं दिखाई देता हूं। आपका नाम प्राची है, सुमित है, सच या गलत मुझे पता नहीं, क्योंकि आप गलत नाम भी रख सकते हैं, लेकिन वो नाम क्लास में जरूर लूंगा मैं। तो सोचकर सोचकर आपसे रिक्वेस्ट है, सोचकर काम करें। <clears throat> इस पर बात चलेगी तो ये लिखेंगे नहीं, अभी नहीं लिखेगा ये, अभी नहीं लिखेगा। इसको क्या चाहिए, नोट्स। आप बताइए, आपको नोट्स मिल गए पूरे जीएस के केजीएस से? क्या उससे आपकी डगर क्या आ, वो हो गई, आप क्या कल को पीटी ले लिया कल तोड़ आओगे? बट करेंगे। आज पहला और आखिरी दिन है, ये वाले सारे काम कर लीजिए, जितने करने कर लीजिए, लेकिन हमें जो है कल से विषय पे काम करना है, कल से विषय पे काम करना है, तो इसलिए आपको बता दिया। अगली क्लास कब है? कल है। कल के बाद फिर परसों क्लास नहीं है। वो प्लानर कहाँ जाएगा? आपके उस पर आ जाएगा, ठीक है। आ, सुमित कुमार सिंह जी आए, बस ये इनका मुझे पता नहीं क्या है, बट इनका स्टेटमेंट ये है, सर बताइए प्लीज़ उसी से काम हो जाएगा। ये उसी से काम वाले जुगाड़ू हैं, जुगाड़ से चला रहे हैं, तो जुगाड़ वाले वो भी रहेंगे। अच्छा, ऐसा भी तो हो सकता है कि बहुत से लोग जो Geography में इसीलिए जुड़ गए कि चार कोचिंग और कर रहे हैं तो यहाँ भी देख लेते हैं क्या कर रहे हैं, वन। दूसरा कि यार यहाँ की क्लास को परेशान भी करना है, तो आज पहला और आखिरी दिन है भाई, कर रहे हो, आगे इनके जवाब नहीं दिए जाएंगे, ठीक है। सिर्फ पहला दिन है, क्योंकि हो सकता है पहले दिन आए हो। बहुत से लोग ऐसे हैं जो जीएस में कभी आ, मेरी कोई क्लास नहीं की है, तो उन्हें लगा कि हम इसी पे खेल चलता रहेगा, क्या इससे हो जाएगा, क्या उससे हो जाएगा, तब से वही बात चल रही, क्या इससे हो जाएगा, क्या उससे हो जाएगा। अरे भैया आठ महीने Geography करेंगे, पहले आपको प्रॉमिस कर दिया सब चीज़ों में वो काम आ जाएगा, बट चलेगा। यस, चलिए। तो भूमि का वर्णन, इसमें दो चीजें आ रही हैं, इसका ध्यान देना है बच्चों। भूमि, भूमि अथवा पृथ्वी, इस परिभाषा में इसका मतलब क्या है? पृथ्वी की सतह, भूतल इसे कहते हैं। ठीक है, अर्थ सरफेस की बात हो रही है, ओनली सरफेस, अंग्रेजी में भी लिख रहा हूं ताकि हम उसमें भेद कर सकें। सरफेस की बात हो रही <clears throat> सरफेस की बात हो रही, क्लियर हो गया? सो जब हम बोलते हैं भूमि की बात तो पहला शब्द उसमें जो इस परिभाषा में जो अहम है, जो ध्यान देने की जरूरत है, वो है भूमि। और दूसरा शब्द क्या है? दूसरा शब्द है वर्णन। तेजी से लिखते जाएंगे आप। वर्णन, वर्णन का मतलब होता है बच्चों डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन, उसको वर्णित किया जाएगा, उसके बारे में केवल उसके मुख्य बिंदु, केवल प्रमुख विशेषताएं बताई जाएंगी। किसकी? पृथ्वी के सतह की। क्या इसमें आकलन है? क्या इसमें आकलन है? क्या इसमें किसी निष्कर्ष पे पहुंचने की कोई बात है? क्या इसमें किसी निष्कर्ष पे पहुंचने की बात है? हां या ना? नहीं है। <clears throat> ठीक है, तो हम किस पर हैं? दो चीजें, दो शब्दों पे ध्यान देना, और यहीं पर मैं आपको बार-बार परेशान करूंगा इस बात को याद दिलाकर, क्योंकि इसने भूगोल को बड़ा परेशान किया है कि भाई पहली चीज तो ये वर्णन करता है। वर्णन का मतलब क्या है? केवल वर्णन। अब एक बात बताइए, <clears throat> मैं कोई कॉन्सेप्ट आपको समझाऊं ही नहीं, मैं किसी निष्कर्ष पे पहुंचूं ही नहीं, केवल वर्णन, डेटा, डेटा, फैक्ट अगर दे के चला जाऊं तो क्या आपको समझ आएगी? तो भूगोल की बड़ी एक सीमित परिभाषा हो गई, पृथ्वी का भूतल का, पृथ्वी के तल का वर्णन। ये बहुत सीमित परिभाषा है। समझ में आया आपको? ये कैसी परिभाषा? सीमित परिभाषा। क्यों? आप बताइए, कोई ऐसा विज्ञान होगा जो समझाता ना हो? कोई ऐसा विज्ञान होगा जो समझाता ना हो, जो आकलन ना करे, जो निष्कर्ष पे ना आए, जो केवल वर्णन करे? अगर आप केवल वर्णित करते हैं तो आप विज्ञान ही नहीं है। तो यह भूगोल की एक बहुत लंबे अरसे तक समस्या रहने वाली है। और मैं आपको यह भी बता दूं, जो हमने स्कूलों में भूगोल पढ़ा, जो बहुत बोरिंग लगा हमें, जिसमें सिर्फ डेटा डेटा लगा, वो यही काम कर रहा था, इसलिए भूगोल गड़बड़ाया। और आज जो भूगोल है वो कुछ नया भूगोल है, उसकी बात करेंगे। तो पहली चीज मैंने आपको बताई, शाब्दिक अर्थ, शाब्दिक परिभाषा हो गई।
शाब्दिक अर्थ, शाब्दिक परिभाषा हो गई। इससे हमने क्या सीखा कि जियो और ग्राफी, भूमि का अध्ययन जो है ये सीमित है। ये किस पर सीमित है? पहली चीज किस पर है? भूमि, पृथ्वी, ठीक है, और उसके बाद क्या है? वर्णन, पृथ्वी की सतह और उसका वर्णन। ये हमने पहला किया। अब इसके आगे जाते हैं, इसकी एक विस्तृत और समग्र, विस्तृत समग्र परिभाषा की बात करते हैं। किसकी बात कर रहे हैं? विस्तृत या समग्र परिभाषा, विस्तृत या समग्र <clears throat> परिभाषा, ठीक है। तो पहली बात, भूगोल एक वृहत विषय, ये एक वृहत विषय है, बड़ा विषय है। इसको कुछ शब्दों में, कुछ शब्दों में परिभाषित करना बड़ा ही अधूरा है। जैसे हमने कहा पृथ्वी की सतह का वर्णन, ठीक है, कुछ शब्दों में, कुछ शब्दों में सीमांकित करके परिभाषित करना असंभव है, जो हमने देखा विगत काल में कर दी गई थी, ठीक है, विगत काल में कर दी गई थी। Do we get that? Hasnain, इस पर जवाब दिया जा चुका है। इसके आगे अगर आप ये चैट करेंगे तो आपको ब्लॉक कर दिया जाएगा। सर माजिद हुसैन का इंडियन Geography और खुल्लर साहब का भी लेना पड़ेगा, आपको बता दिया इनका क्या मतलब है। अभी पीछे का देख लीजिए हसनैन जी, बीच बीच में इस तरह करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। विषय को मत तोड़िए, विषय को मत तोड़िए, रिक्वेस्ट। तो हम वृहत भूगोल की बात कर रहे हैं, तो <clears throat> पहली चीज, हम सिर्फ सतह का अध्ययन नहीं कर सकते, तो मुझे लगता है सतह, भू सतह या पृथ्वी तल का पहला तो मुझे ये जोड़ना पड़ेगा, व्यापक व गहन अध्ययन।
क्लियर हो गया सभी लोग? सो भू सतह पृथ्वी तल, इसका व्यापक व गहन अध्ययन है। ये व्यापक व गहन अध्ययन है, न कि केवल सीमित वाला वर्णन नहीं है, व्यापक व गहन अध्ययन है। इसमें कुछ शब्दों की मैं अभी बात करना चाहता हूं, ये क्या करता है। सो भूगोल, भूगोल क्या करता है? भूगोल स्थल की बात करता है, स्पेस की बात करता है। पहले अंग्रेजी में लिखेंगे बच्चों। भूगोल स्पेस की बात करता है, रीजन की बात करता है, रीजन की बात करता है और उनके वेरिएशंस की बात करता है। ठीक है, अब ये नए शब्द आ रहे हैं, इनसे घबराना नहीं है। तो पहले मैंने आपसे कहा एकदम फाउंडेशन से चलूंगा, बेसिक से चलूंगा। तो इसको क्या कहा जाता है? स्पेस के लिए हिंदी है स्थान, या, या हम इसको बात करें तो इसको भूविन्यास भी कहा जाता है। रीजन को बच्चों प्रदेश कहा जाता है, रीजन को प्रदेश कहा जाता है, और वेरिएशन को क्या कहा जाता है? विविधता। ये शब्द अब आपके शब्द हो जाने चाहिए, ठीक है। Variation, space, region, variation. तो भूगोल क्या है? स्थान और प्रदेशों में व्याप्त विविधता का अध्ययन। स्थान और प्रदेशों में व्याप्त विविधता का अध्ययन। फिर से बता रहा हूं, ये भारत, ये भारत, तो भारत के पास स्पेस है कि नहीं बच्चों? ये बना लेंगे? ये बनाना आता है कितने लोगों को? नहीं बनाना आता तो मैं बनाना सिखा देता हूं। ये भारत का स्कीमेटिक है। तो बच्चों भारत का स्कीमेटिक सिखा रहा हूं, मानचित्र कल सिखाऊंगा, कल की क्लास में। एक लाइन ऐसे करनी है, दूसरी लाइन ऐसे करनी है। सभी लोग मेरे साथ? एक लाइन सीधी रेखा, उसके बाद एक चापाकार रेखा, एक सीधी रेखा, एक चापाकार रेखा, उसके बाद यहां से घुमाते हुए ये नीचे ले जाना है, नीचे ले गए, और उसके बाद इसको कनेक्ट कर देना है। यहां पर एक लड्डू इधर लगाएंगे, एक लड्डू इधर लगाएंगे। तो ये क्या बना बच्चों? ये बना भारत का एक स्कीमेटिक। बना दिया बच्चों, स्कीमेटिक बना दिया भारत का, भारत का स्कीमेटिक। अब एक बात बताइए, क्या भारत के पास स्पेस है कि नहीं है? क्या भारत के पास स्पेस है? हाँ या ना बोलना बस। तो भूगोल क्या कर रहा है? मान लीजिए भारत का भूगोल पढ़ना है तो भारत का स्पेस पड़ेगा, इसका भूविन्यास पड़ेगा, पड़ेगा। अच्छा, इसमें बताइए मुझे, क्या भारत में कुछ पर्वतीय प्रदेश हैं? क्या भारत में कुछ मैदानी प्रदेश हैं?
और क्या भारत में कुछ पठारीय प्रदेश हैं? है या नहीं है? ठीक है, तो मैं तीन लिख दूं, आप भी अपने चित्र में बनाते रहिए, जो भी कर रहा होता हूं ये नोट्स होते हैं बच्चों। वन टू थ्री। तो इसमें क्या हुआ, ये हुआ भारत, भारत, इसमें भारत के तीन भौतिक प्रदेश हैं, पर्वत, मैदान व पठार। और सारे पर्वत मैदान समान तो नहीं है, तो विविधता भी है। इन सब का अगर अध्ययन कर रहे हो, इनका अध्ययन कर रहे हो, विविधता प्लस एक और चीज डालना चाहता हूं बच्चों, space, region, variation plus distribution. Distribution, distribution का मतलब बच्चों हिंदी में वितरण, वितरण। तो भूगोल की परिभाषा जो थी, भूगोल की परिभाषा थी भाई वर्णन, लेकिन अब हमने क्या कहा, भूगोल केवल वर्णन नहीं है, भूगोल पड़ेगा वहां का भूविन्यास, वहां का स्पेस, आकार कितना बड़ा है, फिर उस स्पेस में किस तरह से अलग-अलग प्रदेश हैं, अलग-अलग प्रदेश हैं, और उसके बाद फिर वेरिएशन। सर रीजन को क्षेत्र भी कह सकते हैं, कह सकते हैं, क्षेत्र भी कह सकते हैं। ऐसे फिर मैंने कहा कि हम और फंसते जाएंगे, तो हम पहले ही अभी अपनी भाषा को यहां पर पक्का करना शुरू कर देते हैं कि स्पेस, स्थान किसके लिए यूज होगा, स्पेस के लिए, प्रदेश किसके लिए यूज होगा, रीजन के लिए, विविधता वेरिएशन के लिए, वितरण डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। ठीक है, हमें अपनी भाषा में भी तो लाना है भूगोल। क्लियर हो गया। अब ये बताइए, ये परिभाषा और ये परिभाषा, शाब्दिक परिभाषा, किसमें ज्यादा दम है? ए में जो पृथ्वी के तल का वर्णन था, और बी में जहां के, जहां पृथ्वी की समझ को, तल की समझ को व्यापक भी किया गया, गहन भी किया गया, व्यापक बड़ा किया और गहन किया। आज का भूगोल इसलिए काम करता है। तो आज के भूगोल में आप देखेंगे, जब मैं आपको भूगोल समझाता हूं तो मैं पहले कहता हूं केवल वर्णित ना करें, केवल डेटा पर ना जाएं, उसकी समझ विकसित करें, और साथ ही साथ एक मानचित्र बनाता हूं। क्यों मानचित्र बनाता हूं? क्योंकि भूगोल एक बहुत बड़ा प्रश्न का उत्तर लेकर आता है अपने साथ, और वो है वेयर।
ठीक है, समझ में आया? अच्छा, अब कुछ छात्र जो नए हैं, जो विश्व का मानचित्र बनाना नहीं जानते, आप सबसे अनुरोध है कि एक शीट लीजिएगा, अपनी कॉपी को यूं घुमा लीजिए, अपनी कॉपी को यूं घुमा लीजिए, ऐसे करके यूं घुमा लीजिए, और इसको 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 चार भागों में बांट दीजिए, चार भागों में बांट दीजिए, फ्री हैंड बांट देंगे। और अगर आपको उत्तर अमेरिका बनाना नहीं आता, अगर आप मेरे छात्र नहीं रहे हैं, तो अभी इसको बनाना सीख लेते हैं। और जिनको आता है वो तो बहुत बढ़िया है। सी, पहले क्या बनाएंगे बच्चों? सी। सी के बाद यहां से मेरे साथ साथ बनाते जाइए, जो लोग पहली बार मेरे साथ क्लास कर रहे हैं। पहले हमने बनाया एक सी, छोटा सा सी बनाएंगे इस बॉक्स में। यहां पे 70 डिग्री के कोण पर एक रेखा ले जाएंगे, 70 डिग्री के कोण पर एक ऊपर रेखा ले जाएंगे। फिर जैसे आपने घर में एक भगोने में कभी पानी उबाला होगा, तो ये पानी उबालने वाला भगोना हम यहां पर लगा देंगे हैंडल के साथ। उसके बाद फिर हम कहते हैं कि यहां पे आप समझिए कि एक बहुत बड़े पंछी ने अपने पंख फैलाए, तो ऐसे दिखेगा कि नहीं दिखाई देगा? तो यहां हमने क्या किया, एक पक्षी के पंख बना दिए। और उसके बाद उसके बाद मेरा नाम एस सचिन है, इसकी जो मिरर का प्रतिबिंब होगा, आईने में प्रतिबिंब ऐसा होगा, तो एस का मिरर इमेज यहां लगाएंगे। इस तरह से बनता है आपका उत्तर अमेरिका। अगर आप बनाना सीख गए तो एक और उत्तर अमेरिका यहां बनाइए। ठीक है। सो बहुत से छात्रों ने कहा सर हमें तो बनाना आता है, सर आपसे सीखा है, बहुत अच्छी बात है, तो फिर तो यानी आप मेरे छात्र हैं तो मैं आपसे चुनौती आपको दे सकता हूं। जल्दी से बताइए स्पेस रीजन वेरिएशन, इसका जरा मुझे भौतिक भूगोल बताइए जरा, स्थल आकृति, स्थल आकृति देखें कितने लोग बना पाते हैं, जल्दी से बनाइए। अब तो आपको पता है मैंने भारत के बनाए आपके लिए, भारत के बनाए ना मैंने आपके लिए, पर्वत पठार मैदान, इसके कौन बना सकता है, देखें कितनों को याद है। और मैं बता रहा हूं बिना नोट्स के भी आपको पता है कि बने हुए, साउथ टू नॉर्थ नहीं चाहिए मुझे, प्रादेशिक। अगर आपने क्लास की है तो आप बना पाएंगे, अगर आपने मेरे साथ विश्व भूगोल किया है तो बिल्कुल बन जाएगा। लिखो मत, बना दो, बना दो, मुझे यहां पर चैट में नहीं चाहिए, मुझे यहां पर चाहिए जल्दी से। तो मुझे पता है यहां पर तो भाई पर्वत है, ये पर्वत हो गए, यहां भी पर्वत है, एपेलेशियन के पर्वत। बीच में हमारे पास क्या है, ये मैदान है।
तट पे भी मैदान है, और यहां पर कुछ हमारे पास कनाडा की शील्ड है, है ना, कनाडा की शील्ड है या नहीं है? बन गए एक दो तीन। तो भूगोल क्या करेगा? इनका वर्णन करेगा। भूगोल इनका क्या करेगा? वर्णन करेगा। डन, बहुत बढ़िया। आप देखिए मैंने कोई भी नाम नहीं लिखा, और एग्जाम में भी सर क्या चित्र बना सकते? बिल्कुल बना सकते। कोई कह रहा है कोस्टल कैस्केड रॉकी, आपको सब याद है। अब वो नहीं करना, वो तो जीएस में था बच्चों, अब तो सीधा ऐसे ही है, ठीक है। ईरा कह रही है सर सही से नहीं बन पा रहा। ईरा जी आप क्लास कर लीजिए, मैंने कहा आप चिंता में ज्यादा है बेटा, ये तो बहुत आसान वाला है, ये तो हमने उतना भी नहीं किया जितना जीएस में किया था। पर्वत पठार मैदानी तो किए, अगर आपको ये नहीं बन पा रहा यानी आप क्लासेस तो कर रहे हैं, आप नोट्स बना रहे हैं, लेकिन आप क्लासेस का जो एसेंस है वो नहीं ले पा रहे। बहुत से लोग यहाँ पर एकदम से कहेंगे यार ये तो बन गया सर, ये तो हमें आता था, यही हमने भारत का किया ना। तो भूगोल क्या करता है? स्पेस के अलग अलग क्षेत्रों में, रीजन्स में, प्रदेशों में बांटकर उनमें किस तरह की विविधता पाई जाती है, उनका वितरण कैसे है, उसको पढ़ता है। बन गया, बन गया। सर एक और मौका दीजिए सर, ये वाला समझ नहीं आया था। चलिए एक और मौका दें, एक और मौका दें। आ, ये बताइए, ये हमने बताया था इस बॉक्स में ऐसे ऊपर जाना पहाड़ और इस तरह से नीचे आना है, पहाड़ ऊपर जाना है और नीचे आना है, ठीक है। अब ये लेटी हुई रेखा, 45 डिग्री के कोण की रेखा, फिर लेटी हुई रेखा, फिर ऐसे सी बना देना है या बूमरैंग बनाना है। ये क्या बनाया बच्चों मैंने? ऑस्ट्रेलिया बनाया कि नहीं बनाया? जल्दी बना दो, ऑस्ट्रेलिया बना दो, फिर आपको टेस्ट देता हूं। बन गया, बहुत अच्छी बात है, जल्दी से बना देना बेटा, चलते जाएगा ये सारा टेस्ट होता जा रहा है। भूगोल की परिभाषा, हम जाने कहां पर, भूगोल की परिभाषा की तरफ जा रहे हैं। आज तो केवल परिभाषित कर रहे हैं। डन। अच्छा, अब हमने आपसे पूछा था स्थल आकृतिक प्रदेश, लेकिन कुछ छात्र ऐसे हैं जो अभी भी चैट में लिख रहे हैं कि सर इसमें हमने मैक्सिको की खाड़ी भी लिखा, हमने ये भी लिखा। लिखा तो आपने ठीक है, लेकिन हमने पूछा नहीं आपसे। आपने क्या लिखा? जलाशय और झील भी बनानी शुरू कर दी। मुझे पता है आपको याद हो गया, वो तो Geography जब मैं करा देता हूं विश्व भूगोल तो वो अंदर चला जाता है भाई, लेकिन अब जो प्रश्न पूछा जाएगा वही तो बताएंगे। जब स्थल आकृति पूछा है तो क्या जल बताना चाहिए?
कोई जरूरत नहीं है, इसलिए कह रहा हूं। तो अगर आपने झीलें भी लिखी थी अच्छी बात है। स्थल आकृतिक प्रदेश बताइए, जल्दी से बताइए। तो जो लोग लिख रहे हैं सर बहुत अच्छा नहीं बन पा रहा है, आपका रिवीजन हो रहा है ना बच्चों, बनाया? जल्दी से देखें। दूसरा मौका था आपके पास, अब आपके पास दूसरा मौका था। मैं बना दूं? मैं बना देता हूं भाई। ये हमारे पर्वत हैं और दो तिहाई हिस्सा इसका क्या है सर? इसका तो बहुत बड़ा हिस्सा तो पठार ही है, है ना ऐसा? ये सारा क्या है? पठार। और यहां पर क्या था? आर्नहेम लैंड, याद है? आर्नहेम लैंड। और कहां पर मैदान है सर? ये Carpentaria basin, great artesian basin याद है बच्चों? और नीचे डाउन्स ग्रासलैंड, घास क्षेत्र था डाउन्स का। तो ये क्या कर दिया हमने? वन पर्वत, टू थ्री। तो जल्दी से बताइए बच्चों, भूगोल की परिभाषा समझ में आई कि नहीं आई? समझ में आ गई? पहले क्या था? बहुत ही सीमित परिभाषा थी, बहुत ही सीमित परिभाषा थी कि भाई भूमि के सतह का वर्णन। अब हमने क्या किया? अब हमने किया कि अब जो है स्पेस ढूंढो, उस स्पेस में उसे प्रदेशों में बांटो और उनके अंतर को बता दीजिए। अच्छा, क्या ये जलवायु क्षेत्र भी बन सकते हैं? जलवायु प्रदेश भी पूछ सकता था मैं आपसे, पूछ सकता था कि नहीं पूछ सकता था? क्या मैं आपसे वनस्पति प्रदेश पूछ सकता था? क्या मैं आपसे मृदा प्रदेश पूछ सकता था? पूछ सकता था कि नहीं पूछ सकता था? सर बिल्कुल पूछ सकता था, यही भूगोल है। और कुछ छात्रों ने कहा कि सर हमारे पास वो जीएस में जो हमें फ्री एटलस मिली है वो है, तो उससे काम नहीं चलेगा, उस एटलस में ये वाले प्रदेश नहीं दिए हुए भाई, और Geography तो अब हमें ज्यादा जाना है, तो इसलिए आपसे कहा ऑक्सफोर्ड की एटलस ले लीजिए, बन सकते हैं प्रदेश। अच्छा, एक और बताना चाहता हूं, ये प्रदेश जो है जलवायु, वनस्पति, मृदा, क्या मनुष्य के आने से पहले पृथ्वी पर थी या नहीं थी? थी या नहीं थी? जल्दी बताइए। क्या मनुष्य के आने से पहले क्या पृथ्वी पर वनस्पति, जलवायु और मृदा थे या नहीं थे? हाँ या ना?
थे। तो क्या ये प्रकृति वाले प्रदेश हैं कि नहीं? तो क्या हम इन्हें भौतिक या प्राकृतिक प्रदेश कह सकते हैं? भौतिक या प्राकृतिक प्रदेश कह सकते हैं कि नहीं? लेकिन आज जब मनुष्य आ गया है तो क्या उत्तर अमेरिका के जनसंख्या प्रदेश होंगे या नहीं होंगे? अधिक जनसंख्या यहां पर है, खूब सारी जनसंख्या यहां पर भी है। ये कुछ इनके अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्र हैं और ये बाकी जगह कम भी है, जनसंख्या प्रदेश हो सकते हैं, हो सकते हैं। क्या यहां पर आर्थिक प्रदेश हो सकते हैं जहां पर उद्योग हो? हो सकते हैं कि नहीं हो सकते? हो सकते हैं। क्या यहां पर कृषि प्रदेश हो सकते हैं? और क्या यहां पर प्रशासनिक प्रदेश हो सकते हैं जैसे पचास राज्य? हाँ या ना? पचास राज्य हैं कि नहीं बच्चों? जल्दी से बताइए। वो भी प्रदेश हो गए। तो अब ये प्रदेश तो प्रकृति ने नहीं बनाए, तो ये क्या हुए? ये मानवीय प्रदेश हो गए। इससे हमें यह समझ में आता है कि भूगोल भूगोल केवल पृथ्वी का मृत सतह वर्णन नहीं है, पृथ्वी की सतह का वर्णन है जिसमें भौतिक चीजों को तो वर्णित किया ही जाता है, बट पृथ्वी की सतह जो मानव के आने के बाद मानव ने रूपांतरित कर दी है, तो मानव जनित प्रदेशों का भी अध्ययन करती है। कौन? भूगोल। मजा आया कि नहीं आया? जल्दी बताइए, भूगोल की परिभाषा समझ आई कि नहीं आई? मैंने अनुच्छेद रूप में नहीं लिखवाया, मैंने आपको इस प्रकार से समझाने के लिए लिखवाया, अनुच्छेद रूप में अब लिखवा दूंगा। पहले समझ आना चाहिए, भूगोल में रस तो आए, भूगोल समझ तो आए। भाई भूगोल करता क्या है? भूगोल ये करता है, भूगोल पहले स्पेस देखता है, स्पेस मतलब वहां का भूविन्यास देखता है, फिर उसको किसी आधार पर क्षेत्र बनाता है। किसी छात्र ने कहा सर क्या मैं इसको क्षेत्र लिख सकता हूं? लिख लीजिए। क्षेत्र बना दिए, प्रदेश बना दिए, और उन प्रदेशों में विभिन्नता ढूंढता है, विभिन्नता ढूंढता है। और ये जो प्रदेश हो सकते हैं कौन से हो सकते हैं? ये भौतिक भी हो सकते हैं और ये मानवीय भी हो सकते हैं। हो सकते हैं कि नहीं? समझ में आ गया भौतिक और मानवीय। एकदम पहली ही क्लास से अपने विषय से दोस्ती कर लो, अपना विषय समझाना आना चाहिए कि भाई भूगोल है क्या।
भूगोल पृथ्वी का वर्णन है, लेकिन ऐसा नहीं है जो स्कूलों में पढ़ा मृत वर्णन। अब उसमें आकलन है, उससे पहले हम एक स्पेस निर्धारित करते हैं, फिर उसे बहुत समझदारी के साथ क्षेत्रों में विभाजित करते हैं, फिर उन क्षेत्रों की विविधता को पढ़ते हैं और उनका वितरण देखते हैं क्या चीज है, और फिर बताते हैं कि ये यहां पर वितरण ऐसा क्यों है, क्यों ऐसा है कि भारत में जमशेदपुर में छोटा नागपुर पठार में जमशेदपुर में ही इस्पात का संयंत्र आया, कश्मीर में नहीं आया। तो उसके कारण भी बताएंगे, उसके कारण भी बताएंगे। सुमित कह रहा है सर खुद से लिख लेंगे पैराग्राफ में। ना ना ना, मैं लिखवाऊंगा भाई। मैंने कहा ऑप्शनल में लिखना भी सिखाना है, पहले समझना है फिर लिखना है। होता क्या है कि छात्र बस लिखते चले जा रहे हैं, जब उनसे कहते हैं सोचो तो वो सोचने में गड़बड़ा जाते हैं। क्या मैं आपसे अपेक्षा कर सकता हूं, अगर आपके पास एटलस है तो आप अपनी एटलस में, अपनी एटलस में उत्तर अमेरिका खोल दीजिए जरा। मैं ऑस्ट्रेलिया खोल रहा हूं, मेरे ऑस्ट्रेलिया के अगले पेज पर यहां पर ये जो ये उस एटलस में नहीं दिए हुए हैं, ये चार मानचित्र पता है क्या है ऑस्ट्रेलिया के चार मानचित्र? ये कह रहा है ऑस्ट्रेलिया की जलवायु, प्राकृतिक वनस्पति, जनसंख्या और अर्थव्यवस्था, मानव और भौतिक भूगोल। चेक कर लीजिए, आप मुस्कुरा देंगे, अरे ये तो यहीं पे बना हुआ है, मैं टेस्ट कर लेता हूं। इसी में उत्तर अमेरिका निकालेंगे, जल्दी से निकालिए। और अगर आपके पास ओरिएंट ब्लैक स्वान है तो उसमें भी मिलेगा, ओरिएंट ब्लैक स्वान होगा तो उसमें भी मिलेगा। <clears throat> ठीक है, जल्दी से बताइए, उत्तर अमेरिका निकालिए। उत्तर अमेरिका निकाला, उत्तर अमेरिका का मानचित्र खोलिए। ये उत्तर अमेरिका का मानचित्र है, उसके साथ ये चार छोटू मानचित्र दिए हैं, चार छोटू मानचित्र दिए, इनके शीर्षक बताइए क्या है। सर ये है जलवायु, प्राकृतिक वनस्पति, जनसंख्या, अर्थव्यवस्था। दिए हुए कि नहीं दिए हुए? तो क्या मैं आपको ये होमवर्क दे दूं? ये होमवर्क ये वाले आप बना के लाएंगे। होमवर्क रोज दूंगा, मैंने आपसे कहा कि इसमें वो नहीं करेंगे। अभी एक चंपक ने लिखा कि सर मानचित्र से समझ नहीं आता, इसको मानचित्र से समझ नहीं आता, इसको क्या चाहिए, इसको बस लिखित चाहिए। मैं कह रहा हूं भाई गलत शिक्षक, छोड़ दो, लिखवाने का काम भी करूंगा। आप बताइए, अभी लिखवाऊंगा, फिर मैं इसी चंपक से पूछने वाला हूं कि क्या ये क्या बता देगा मुझे इसके बारे में। अभी मैं लिखित भी करवाऊंगा, जो भी चंपक था मैं अब नाम नहीं ले रहा हूं, नाम उसका चंपक है। आप सोचिए तो सही कि आपको ये करवाया, इसको ये समझ नहीं आया, इसको ये भी समझ नहीं आया, इसको क्या समझ में आएगा वो मैं बताता हूं। आइए मैं आपको बहुत आनंद से ये भी लिखवाता हूं जो इसको समझ में आता है। भूगोल परिभाषा जल्दी से लिखिए, और ये इंपॉर्टेंट है, सभी लोगों को ये याद भी करनी है। भूगोल परिभाषा एक सामान्य परिभाषा लेते हैं, जल्दी से लिखते चले जाइए। सामान्य परिभाषा, मैंने आपसे कहा सब कुछ लिखवाऊंगा भी सिखवाऊंगा भी, ये मेरा दायित्व है। आपका काम है, आपका काम है उसमें अपना दिमाग और रुचि लगाना। सामान्य परिभाषा क्या है, जल्दी से लिखिएगा। सामान्य परिभाषा है भूगोल पृथ्वी के, पृथ्वी तल, भूगोल पृथ्वी तल या भूतल, पृथ्वी तल और मानव के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है। सामान्य परिभाषा, ठीक है। अध्ययन भी हटाइए, विज्ञान कर देते हैं इसको, विज्ञान। पहला। दूसरा अगर मैं देखूं, दूसरा अगर मैं देखूं, दूसरी परिभाषा अगर मुझे बनानी हो तो दूसरी परिभाषा क्या है? सामान्य परिभाषा एक, सामान्य परिभाषा दो, ये मैंने आपको पहले भी लिखवाई है। मानव के आवास के रूप में भूगोल मानव के आवास के रूप में भूतल का अध्ययन है। दो परिभाषाएं हो गई। अब मैं तीसरे पे आ रहा हूं, भूगोल वेत्ताओं की परिभाषा। भूगोल पृथ्वी की सतह के विविधतापूर्ण लक्षणों का के विविधतापूर्ण लक्षणों का शुद्ध व्यवस्थित एवं तार्किक, शुद्ध व्यवस्थित एवं तार्किक वर्णन तार्किक वर्णन एवं व्याख्या का अध्ययन है। ये श्रीमान रिचर्ड हार्टशोर्न ने परिभाषा दी। भूगोल पृथ्वी की सतह के विविधतापूर्ण लक्षणों का शुद्ध व्यवस्थित एवं तार्किक वर्णन एवं व्याख्या का अध्ययन है। और ये मैं चाहता हूं ये आप अंग्रेजी में भी लिखेंगे तो इसको लिखेंगे geography is concerned with, geography is is concerned with accurate, orderly and rational description and interpretation, rational description and interpretation of the variable character, अंग्रेजी में भी लिखना है बच्चों, variable character of earth surface, किसी कारण से लिखवाए। सभी लोग, सभी लोग ये समझे कि ये लिखित में है, लिखित में ऐसा होगा, हमें लिखित भी चाहिए। लेकिन अगर कोई छात्र मुझे ये कहता है कि सर मैं लिखित में ज्यादा समझता हूं और ऐसे कम समझता हूं, तो ऐसे विलक्षण छात्रों को नोबेल प्राइज मिलना चाहिए भाई। हाँ, ये जरूर है कि जब आपको लिखित में मिल जाता है तो आपके अंदर का रट्टू तोता कहता है ओहो ये तो उल्टी करके आ जाऊंगा एग्जाम में, फिर देख मैं टॉप कर गया। ना ना ना, पहले समझना होता है फिर परिभाषाओं पर आना होता है। और आप बताइए परिभाषा आसान है रिचर्ड हार्टशोर्न की या मुश्किल है? जल्दी से बताइए। श्रीमान रिचर्ड हार्टशोर्न बहुत बड़ा नाम है और इस परिभाषा को Geography की one of the finest worded परिभाषा कहा जाता है। Geography की अत्यंत सुंदर परिभाषाओं में गिना जाता है, है कि नहीं?
तो निश्चित रूप से मैं आपको दोनों ही देने वाला हूं, मैं दोनों ही देने वाला हूं, बट कोई चंपक मुझे कहे कि ये समझ में आता है, मैं आज कह रहा हूं, आज कह रहा हूं, ये अच्छे अच्छों को आज भी परेशान करती, एज it is UPSC इस वाक्य को लिखकर कह देता है, इसकी व्याख्या करिए। ये पॉपुलर प्रश्न है, यूनिवर्सिटी में पॉपुलर प्रश्न है, UPSC में पॉपुलर प्रश्न है, स्टेट पीसीएस में प्रश्न है, और रिचर्ड हार्टशोर्न कई जगह पर आएगा। तो कोशिश ये है कि जब आपके शिक्षक को सब आता है तो क्यों नहीं वो अपने छात्रों तक हस्तांतरित करे। भाई मैंने आपको बता दिया किस तरह पृथ्वी की वर्णन है और आपको विश्व भूगोल से कनेक्ट कर दिया। अब कई छात्र मुझे कहते हैं कि सर ये लिख तो लिया लेकिन हमें स्ट्राइक नहीं करता कि सर उसमें जो है मैप क्या बनाना है। अब तो पता है मैप तो आपका हथियार है भाई, मैप तो हथियार है। अगर आपसे किसी ने कहा इस परिभाषा की व्याख्या करें और करने के बाद आपने दो मैप बना दिए तो वो गड़ जाएगा, और ये किसी किताब में नहीं लिखा हुआ और कोई नोट्स ये करवा नहीं रहे हैं। इसलिए भूगोल में हिंदी में 300 नंबर नहीं आ रहे भाई। हम क्या चाह रहे हैं, नोट सभी के पास है, सभी लोग। तो आज विषय की परिभाषा थी, क्या हमें परिभाषा मिल गई? परिभाषा मिली या नहीं मिली? अब इसमें आसान परिभाषा कौन सी थी? भूगोल मानव के आवास के रूप में। क्या ये मैंने आपको जीएस, जीएस में बता दी थी कि नहीं बता दी थी? जल्दी बताइए। मानव के आवास के रूप में भूतल का अध्ययन बता दिया था। अब एक नई परिभाषा आई हमारे पास, पृथ्वी तल और मानव के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन, एक नई चीज आ गई। इसको कहा जाता है इकोलॉजिकल, पारिस्थितिकीय परिभाषा। ये भी बताऊंगा, सारी चीजें बताऊंगा। और इसको क्या कहा जाता है? एक्सपर्ट की परिभाषा। भूगोल पृथ्वी की सतह के विविधतापूर्ण लक्षण। अब तो आपको विविधता, आप सोचिए तो सही, उन शब्दों पे मैं आया ही नहीं। परिभाषा से पहले मैंने शब्दों से पहचान कर ली, परिभाषा से पहले मैंने क्या किया, शब्दों से पहचान कर ली। अब शब्द से डर नहीं लगता। तो विविधतापूर्ण लक्षण बिल्कुल है, उनको क्या करना है, शुद्ध, शुद्ध मतलब एक्यूरेट बताना है, गलत नहीं बताएंगे, गलत बताएंगे तो बेकार हो जाएगा। सर ये मेरे बीए के सवाल में भी आया था, आएगा आएगा आएगा। उसके बाद क्या है, व्यवस्थित, एक्यूरेट भी ऑर्डरली, जिस क्रम में, जैसे हमने वन टू थ्री लिखा कि नहीं लिखा कि भाई ये पर्वत है, ये पठार है, ये मैदान है, और उसके बाद तार्किक, उसके पीछे का तर्क भी लगाया, उसकी व्याख्या एवं अध्ययन कहलाता है भूगोल। तो भैया ये पेज जो आपको लिखवाया है, ये पेज कंठस्थ हो जाना चाहिए। कल मैं इस पर जो क्लास शुरू करूंगा, आज मैंने आपको भूगोल की परिभाषा बता दी, ये हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? ये आपका पहला भूगोल का परिचय था। आज भूगोल पढ़ाना शुरू नहीं किया। जिस भी छात्र को ये डर है कि सर लिखवाएंगे कि नहीं लिखवाएंगे, ऐसे लिखवाऊंगा।
जो लिखने वाली बात है वो ऐसे लिखवाऊंगा, जहां चित्रित की जरूरत होगी वो ऐसे बनेगा, चित्र भी बनेंगे। मैंने कहा, मैंने वचन दिया, मैं पूरा करूंगा उसे। लेकिन अगर आप इसमें खेला करोगे, अगर आप ये कहोगे सर बस लिखवा दो, सर बस वो छपा हुआ दे दो, तो भाई जहां कोचिंग चलानी चला लो, यहां पर तो भूगोल मुट्ठी में लेने आए हैं पूरे विश्वास के साथ, और लेके जाएंगे जहां जाएंगे आसपास, मतलब लगना चाहिए भूगोल। मैंने कहा कहीं कोई एंट्रेंस हो, यहाँ जेएनयू में एंट्रेंस होता है, दिल्ली के दिल्ली स्कूल में एंट्रेंस होता है, एमए का एंट्रेंस होगा, ये करके जाएंगे, वो एंट्रेंस में आप टॉप निकल के आओगे। छोटे मोटे एग्जाम तो ऐसे ही खा जाओगे, सारी चीजें हो जाएंगी, पर इसमें कोई कंजूसी नहीं चाहिए। तो आज आपके होमवर्क क्या है, ये हो जाएगी, मेमोराइज हो जाएगी, मेमोराइज हो जाएगी। क्या आपको शब्दों के भी शब्द भी समझने पड़ेंगे? क्या मैं ठीक कर रहा हूं आपको, आपकी वोकैबुलरी भी लिखवा रहा हूं? चाहिए कि नहीं चाहिए? क्योंकि आम भाषा में हम बोलते नहीं, आम भाषा में हम ऐसे शब्द बोलते नहीं। तो स्थानिक भूविन्यास हो गया या स्थान हो गया, ये दो चीजें हैं। स्थान भी कहा जाता है इसको, स्पेस को, भूविन्यास भी। और मुझे पता है क्या समस्या है, मेरी एक प्रश्न आ गया, मेरी एक प्रश्न आ गया कि आ, अंग्रेजी में प्रश्न आ गया, what is the difference between space and location, space and place in humanistic geography. अरे भाई अंग्रेजी में दोनों शब्द अलग हैं, आप सोच के देखिए मेरी समस्या क्या है। UPSC ने प्रश्न पूछा कि स्पेस और प्लेस को लेकर ह्यूमनिस्टिक Geography में इन दोनों शब्दों का अर्थ बताइए, और हिंदी में दोनों के लिए स्थान होता है भाई, प्लेस भी स्थान है, स्पेस भी स्थान है, है कि नहीं? तो मुझे उसका भूविन्यास ढूंढना पड़ा, मुझे आप लोगों को वहां पर, क्योंकि परीक्षा में आएगा उसके लिए तैयार भी करना होगा। तो पहले मैं अपने छात्रों की वोकैबुलरी चाहूंगा, उनका हौसला चाहूंगा, और उनसे ये भी रिक्वेस्ट कर रहा हूं ये मेमोराइज होना चाहिए, ये लिखवाऊंगा, टेस्ट करवाने वाला हूं मैं। कौन सी परिभाषा? ये बिल्कुल होनी चाहिए। भूगोल की सबसे सुंदर, सबसे सुंदर शाब्दिक परिभाषा श्रीमान रिचर्ड हार्टशोर्न की है। भूगोल पृथ्वी की सतह के विविधतापूर्ण लक्षणों का शुद्ध, व्यवस्थित एवं तार्किक वर्णन एवं व्याख्या का अध्ययन है। लिखा हुआ होना चाहिए, दीवार पे लिख दो, कोई मिले, यही भूगोल है। मेरा विषय क्या है, ये है। अंग्रेजी वाली भी करनी है, ये अकेली परिभाषा है जो आपको हिंदी अंग्रेजी दोनों में चाहूंगा।